सर्वप्रथम आप सभी को बाबा साहब की जयंती पर शुभकामनाएं। और पूरा भारतवर्ष और हिमाचल और हमारा जिला कांगड़ा भी इसको हर्षोल्लास से मना रहा है। और मैं वाल्मीकि सभा का धन्यवाद देना चाहती हूँ। धर्मशाला से मेरा कनेक्शन बहुत पहले का है, मेरा कॉलेज यहीं से हुआ है और आज मुख्य अतिथि के रूप में इन्होंने मुझे बुलाकर और ज़्यादा मुझे गौरव महसूस हो रहा है, तो धन्यवाद।
किस तरह देखते हैं आज जो समाज में बदलाव आया है, उस बदलाव को किस तरह से देखते हैं, जो उनकी भूमिका है संविधान निर्माता के रूप में, उसको किस तरह देखते हैं?
जी, एक लाइन मैंने कल भी कही थी कि जाति ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल भाव करो तलवार का, पड़ी रहन दो मयान। तो वही बात है कि नॉलेज is something जिससे जनरेशन्स चेंज होती है और Baba Saheb ने वो अपने खुद के एग्जाम्पल से बताया है कि शिक्षा एकमात्र ऐसा हथियार है जिससे चीज़ें समाज में चेंज आ सकता है। और Baba Saheb ने यही कहा है कि आप शिक्षित बने रहें और साथ में संगठित रहें और संघर्ष करते रहें। तो ये बात आज भी उतनी ही लागू होती है।
परंतु आज के समाज की बात करें, कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि कुछ एक क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पे अभी भी भेदभाव जो है जाति के समुदाय के लोगों के साथ किया जाता है, तो उसको किस तरह से चेंज किया जा सकता है, जागरूक किया जा सकता है?
हर एक समाज में जो बदलाव आता है उसमें समय लगता है और जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस मिले हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन अच्छे से हो और ज़्यादा हम इसमें रिस्पेक्ट करें। और एक मैं बात हमेशा बोलती हूँ कि अपनी जाति की इज्जत हमें खुद करनी पड़ेगी और दूसरों पे इसके लिए आश्रित नहीं होना चाहिए। तो जब तक सेल्फ रिस्पेक्ट अंदर से नहीं आएगी, मुझे नहीं लगता कोई हमें बदलाव ला सकता है बाहर से।
युवतियों के लिए कोई संदेश देना चाहेंगे?
महिलाओं के लिए Baba Saheb के लिए एक मिथ है कि Baba Saheb सिर्फ दलितों के नेता है, पर ऐसा नहीं है। Baba Saheb ने जितना महिलाओं के लिए किया है, मैं नहीं मानती इतना रिफॉर्म किसी ने किया है। चाहे वो हिंदू मैरिज एक्ट है, डिवोर्स मेंटेनेंस का, चाहे वो महिलाओं को प्रॉपर्टी में इनहेरिट करने का जो एक राइट है वो भी Baba Saheb ने दिया है। इक्वल पे इक्वल वर्क, न जाने इतने कितने एक्ट्स हैं जहां Baba Saheb ने महिलाओं के लिए। और एक कहावत हमेशा से है कि मैं किसी भी समाज की प्रोग्रेस उस बात से अनुमान लगाता हूं कि महिलाओं की स्थिति कैसी है, तो महिलाओं को तो हमेशा Baba Saheb का ऋणी रहना चाहिए।
हम महिला सशक्तिकरण की बात करें तो उस सशक्तिकरण को किस तरह देखते हैं, किस तरह से चेंजेस जो है उस सशक्तिकरण में और अधिक किया जा सकते हैं, क्योंकि आप एक अधिकारी भी हैं, किस तरह देखते हैं?
हम Baba Saheb ना होते तो हम सब अभी चूल्हा चौका कर रही होती, खाना बना रही होती और शायद हमें अधिकारों का ना पता होता। नेहा यहाँ खड़ी होती जर्नलिस्ट बन के। तो ये सब राइट्स जो हैं वो Baba Saheb के हैं और हमें अपने हकों के प्रति करना चाहिए और हर लड़की को अपने लिए राइट्स के लिए सोचना चाहिए और ज़िंदगी में फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनना चाहिए, तभी वो मानसिक रूप से भी इंडिपेंडेंट हो सकती है।
धन्यवाद।
Thank you so much. Thank you.
Mic.
<laughs>